Hello everyone, welcome to our channel. This is Srishti Agarwal. तो मैं आप सभी क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई थी कार्यपत्रक के सॉल्यूशन सब्जेक्ट गणित के। इससे पहले हमने विज्ञान और इंग्लिश के कार्यपत्रक कंप्लीट कर लिए थे। तो अगर आपने कोई भी वीडियो मिस कर दिया तो अभी हम हमारे चैनल की प्लेलिस्ट से चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे कार्यपत्रक थर्टी नाइन फोर्टी का सॉल्यूशन। तो सबसे पहले देखिए कार्यपत्रक थर्टी नाइन उनचालीस का सॉल्यूशन देखेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, निर्देशों को पढ़िए, संबंधित चतुर्भुजों के गुणों से मिलान कीजिए। यदि वह गुणों का मिलान करता है तो सही का और मिलान नहीं करता है तो गलत लगावे। सारणी में कुछ सहायता के लिए आपको हिंट भी दे रखी है। जैसे फर्स्ट समझिएगा, चार भुजाओं वाली बंद आकृति है, चतुर्भुज सही है, समलंब चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज सही है, पतंग, आयत, सम चतुर्भुज, वक्र सभी सही हो जाएंगे। तो यहाँ पर सभी को टिक कर देंगे। चारों भुजाएं असमान होती हैं, किसमें हो सकती हैं चारों भुजाएं असमान? तो देखिए चारों भुजाएं समान है, असमान है, चतुर्भुज की हो सकती है, समलंब चतुर्भुज की हो सकती है, समांतर चतुर्भुज की नहीं हो सकती, सम चतुर्भुज की भी नहीं हो सकती, पतंग की भी नहीं हो सकती, आयत वर्ग की नहीं हो सकती। भुजाओं का एक जोड़ा समांतर होता है, जैसे देखिए चतुर्भुज में नहीं होता है क्योंकि चतुर्भुज तो कैसा भी हो सकता है, समलंब चतुर्भुज में होता है। और सभी में भुजाओं का जोड़ा समांतर है, भुजाओं का एक जोड़ा समांतर। तो देखिए यहाँ पर सभी में क्रॉस कर देंगे समलंब चतुर्भुज के आधार पर। तो समलंब चतुर्भुज में भुजाओं का एक जोड़ा समांतर होता है, भुजाओं का एक जोड़ा समांतर है क्योंकि आयत और वर्ग में तो दोनों ही जोड़े समांतर होते हैं, तो यहाँ पर एक जोड़ा बोला है। तो देखिए अगला क्वेश्चन वही आ रहा है, भुजाओं के दो जोड़े समांतर होते हैं, चतुर्भुज में नहीं, समलंब में भी नहीं, समांतर, सम, पतंग, आयत और वर्ग सभी में हो जाएगा सही। ठीक है, आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, चतुर्भुज में नहीं, समलंब में नहीं, समांतर सम चतुर्भुज में होती हैं, पतंग में नहीं होती हैं, एक दूसरे के आमने सामने की भुजाएं बराबर, और आयत वर्ग में होती हैं। प्रत्येक कोण समकोण होता है, देखिए यहाँ पर आयत और वर्ग का करेक्ट हो जाएगा आंसर, और सभी में नहीं होता है प्रत्येक वर्ग समकोण। विकर्ण समान है, देखिए सम चतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज, चतुर्भुज तीनों को ही क्रॉस करेंगे। यहाँ पर आपकी किताब में आपको सही का निशान दे रखा है, बट यहाँ पर ये गलत है क्योंकि विकर्ण समान नहीं होते हैं, क्योंकि नब्बे डिग्री का कोण समचतुर्भुज में नहीं बनता है। ठीक है, तो यहाँ पर इसे भी क्रॉस कर देना है, इसलिए मैंने गोला लगा दिया है। पतंग में भी नहीं होता, आयत वर्ग में सम जो है विकर्ण समान होंगे क्योंकि प्रत्येक कोण जो है उनका नब्बे डिग्री रहता है। ठीक है, विकर्ण एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेंगे, चतुर्भुज में करते हैं, सम में करते हैं, समलंब में करते हैं, सभी में करते हैं, पतंग, आयत, सम चतुर्भुज, वर्ग, समांतर चतुर्भुज, तो सभी में टिक का निशान कर देंगे। सम्मुख कोण बराबर होते हैं, समान होते हैं, तो चतुर्भुज में नहीं होते, समलंब में भी नहीं होते, और सभी में देखिए समांतर और सम चतुर्भुज में होते हैं एक दूसरे को, एक दूसरे के समान सम्मुख कोण, और पतंग में नहीं होते, आयत और वर्ग में होते हैं। चारों भुजाएँ बराबर होती है, वर्ग की होती है और सम चतुर्भुज की होती है, बाकी किसी की भी चारों भुजाएँ बराबर नहीं होती। चारों कोण बराबर होते हैं, वर्ग चारों कोण बराबर होते हैं तो वर्ग के हो सकते हैं, है ना, चारों कोण बराबर, और आयत के होते हैं 90 डिग्री, है ना, बाकी किसी में नहीं होते हैं। आसन भुजा समान होती हैं, तो देखिए चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज और समलंब चतुर्भुज में नहीं होती है आसन भुजाएँ बराबर, और सम चतुर्भुज और जो आपका पतंग है आसन भुजाएँ समान होती हैं, आयत में नहीं होती हैं, वर्ग में होती हैं। विकर्ण समकोण पर संविभाजित करता है, तो देखिए चतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज और आपका समांतर चतुर्भुज में क्रॉस कर देंगे, और पतंग और सम चतुर्भुज में विकर्ण समकोण पर द्विभाजित करते हैं, ये सही हो जाएगा, और आयत में नहीं करता और वर्ग में करता है। तो इस तरह से आपको यहाँ पर ये क्वेश्चन करना था। Worksheet 39 का सॉल्यूशन होता है डन। अब देखेंगे worksheet 40 का सॉल्यूशन। तो यहाँ है एक एक विशेषता को पढ़कर चित्र में एक से तेरह तक की आकृतियों से संबंधित स्थापित है या नहीं, यदि संबंध स्थापित होता है तो सही, नहीं तो क्रॉस का निशान आपको लगाना है। जैसे पहले किया था हमने वैसे ही करना है यहाँ पर भी। तो देखिए आमने सामने की भुजाओं का एक जोड़ा समांतर है। पहली में देखिए पहली आकृति तो सही का निशान कर दिया है, ठीक है, दूसरे में भी कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट चौथा, पांचवा, छठा, सता, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां और बारहवां। बारहवां में यहाँ पर देखिए क्रॉस कर रखा है, जबकि आमने सामने की भुजाओं का एक जोड़ा समांतर है। बारह नंबर की जो आपकी आकृति है, देखिए यहाँ पर दिख रहा है आपको, तो एक दूसरे के समांतर है, तो यहाँ पर क्रॉस कर रखा है, तो यहाँ पर आपको सही का निशान लगा देना है। बारह और तेरह में एक दूसरे की समांतर है रेखा, ठीक है, और एक और दो में है, ठीक है, यहाँ पर दिख रहा है आपको एक और दो में, तो यहाँ पर आपको इस तरह से टिक करना था, तो आप इसके करेक्ट कर लीजिएगा। मैंने सही का निशान लगाया बारह में। आमने सामने की भुजाओं के दोनों जोड़े समांतर है, तो पहले दूसरे में नहीं है, तीसरे में है, चौथे में नहीं है, पांचवें में है, छठे में नहीं है, सातवें में है, आठवें, नौवें, दसवें, ग्यारहवें, बारहवें, तेरहवें में नहीं है। भुजाओं के दोनों जोड़े समांतर, आमने सामने की भुजाओं के दोनों जोड़े, दोनों जोड़े नहीं है, एक एक जोड़ा है। तो ऐसे चतुर्भुज जिसके विकर्ण बराबर हैं, तो विकर्ण बराबर देखिए पहले में नहीं है, तीसरे और पांचवें में हो जाएँगे। विकर्ण एक दूसरे को प्रतिच्छेद करते हैं, तो देखिए पहले दूसरे में, तीसरे में हो जाएगा सही का निशान, चौथे में नहीं, पांचवीं, छठे, सातवें, आठवें, नौवें, दसवें तक आपको सही का निशान कर देना है, ग्यारहवें में नहीं है और बारहवें, तेरहवें में सही का निशान कर देना है। सभी भुजाएँ समान हैं तो देखिए तीसरे और सातवें में है, पहले में नहीं है। आमने सामने की भुजाएँ समान है, पहले में नहीं है, सभी में सही है। आमने भुजा, आमने सामने की भुजाएँ समान हैं तो देखिए यहाँ पर आमने सामने की भुजाएँ जो है पहले में नहीं है, दूसरे में देखिए, दूसरा आप देखिए तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन जो है वो है आमने सामने की भुजाएँ समान है, तो नहीं है यहाँ पर, तो आपको नहीं का निशान लगा देना है। सभी में यहाँ पर नहीं नहीं नहीं, जहाँ जहाँ सही है वहाँ मैंने आपको बता दिया है, बाकी सभी में नहीं का निशान आपको लगा देना है अपने आप से, ठीक है। तो आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है और आप चित्र में भी देख सकते हैं, ठीक है। अगले में सभी कोण 90 डिग्री हैं, तो देखिए यहाँ पर जो आपकी तीसरी और पांचवी जो है उसमें सभी कोण 90 डिग्री के हैं, तीसरी और पांचवी आकृति में। तीसरा देखिए वर्ग दिख रहा है आपको, ये हो गया, और पांचवा, तो यहाँ पर ये वर्ग है इसलिए समान है, बाकी किसी में नहीं है। वर्ग है और एक पांचवा जो है वो आयत के तौर पे दे रखा है, तो यहाँ पर आमने सामने की भुजाएं उनकी बराबर हैं। सभी कोण 90 डिग्री हैं, आयत और वर्ग के सभी कोण 90 डिग्री होते हैं, ठीक है। आमने सामने की भुजाएं सिर्फ पांचवें नंबर की बराबर हैं, जिसमें जो ये छठी जो है वो पांचवी जो आकृति है उसमें, ठीक है, बाकी सभी में क्रॉस कर देंगे। तो दो कोण 90 डिग्री हैं यहाँ पर, 12 और 13, 12 और 13 में दो कोण 90 डिग्री हैं, देखिए, ठीक है, दो कोण, सिर्फ सिर्फ दो कोण पूछा है, तो देखिए इसमें 12 में भी है और 13 में भी है, दो कोण 90 डिग्री, ठीक है। अगला देखेंगे, कोई कोण 180 डिग्री से अधिक है, तो देखिए पहले, दूसरे, तीसरे, चौथी आकृति में देखिए 180 डिग्री से अधिक है और 11वीं आकृति में, बाकी किसी में नहीं है, तो आपको सब में क्रॉस कर देना है यहाँ पर। तो आपको खुद से सब में क्रॉस कर देना है, सही का निशान मैं आपको बताते जा रही हूँ। 180 से अधिक कोई भी कोण नहीं है, तो देखिए यहाँ पर सभी में टिक करेंगे, बस क्रॉस करेंगे चौथी आकृति और आपकी ग्यारहवीं आकृति में। और जो ये आपका पहला आकृति है 180 डिग्री से अधिक कोई भी कोण नहीं है, तो पहली आकृति को देखिए 180 डिग्री से अधिक कोण नहीं है, तो ये गलत हो रहा है। देखिए यहाँ पर ये अधिक कोण आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्रॉस नहीं करना है, यहाँ पर भी सही का निशान लगा देना है, ये गलत बता रखा है। 180 से अधिक कोई भी कोण नहीं है तो उसमें है, ठीक है।
चतुर्भुज के प्रकार अवतल, उत्तल, तो देखिए यहाँ पर चौथे नंबर में हो जाएगा और ग्यारहवें नंबर में हो जाएगा, सही का निशान, बाकी किसी में नहीं है। और देखिए ये जो पहला निशान है ना, ये क्रॉस कर देना आपको कि चतुर्भुज के प्रकार अवतल और उत्तल दोनों ही नहीं है यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको क्रॉस कर देना है, ठीक है। तो ये डन होता है आपका कार्यपत्रक 40। तो यहाँ हमने देखा कार्यपत्रक 40 और उनचालीस का सॉल्यूशन। जल्दी हम इकतालीस बयालीस भी देखेंगे और भी आगे के कार्यपत्रक देखते रहेंगे, तो जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।